दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं forsage का एक्स गोल्ड में ज्वाइनिंग का क्या प्रोसेस है, वो मैं आपको यहाँ पर डिटेल्स में बात करने वाला हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पर जैसा कि स्क्रीनशॉट में देख रहे हैं कि Forsage X gold coming soon है और यहाँ पर अभी के टाइम में लगभग डेढ़ घंटे बाकी हैं। डेढ़ घंटे जैसे यहाँ पर ख़त्म होता है, यहाँ पर ज्वाइनिंग का स्लॉट्स आ जाएंगे और आप यहाँ पर ज्वाइनिंग लगा सकते हैं। जो जितनी जल्दी यहाँ पर एक्स गोल्ड के स्लॉट्स बाय करेगा, ज्वाइनिंग करेगा, उसका यहाँ पर नॉन वर्किंग इनकम सबसे पहले और सबसे ज़्यादा इनकम होने का चांसेस बन जाता है। तो चलिए हम बात करेंगे यहाँ पर अगर आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, वो मैं पूरा डिटेल बताऊंगा। तो सबसे पहली बात है कि आपके पास अगर आपने forsage में पहले से ज्वाइन किया होगा तो आपने या trust wallet से ज्वाइन किया होगा या फिर मेटामास्क या किसी और वॉलेट से ज्वाइन किया होगा, तो इस टाइप का यहाँ पर इंटरफेस होता है। तो आपको यहाँ पर BUSD होना चाहिए। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास फाइव BUSD यहाँ पर पड़ा हुआ है, जिसका करंट रेट मुझे ये है, ठीक है। तो ये नहीं देखना है आपको, यहाँ देखना है BUSD कितना है, ठीक है। तो आप सफिशियंट मामला में आप यहाँ पर अपना trust wallet से अगर आपने ज्वाइनिंग किया है तो BUSD को आप यहाँ पर जमा रख लीजिए, BUSD को रेडी रखिए। जैसे ही प्लान लॉन्च होता है, जैसे ही यहाँ पर टाइमर खत्म होता है, आप इंस्टेंट अपनी आईडी को लगा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर फंड को ट्रांसफ़र करने के लिए बहुत सारे वॉलेट हैं, लेकिन अभी मैं यहाँ पर जो मेन बताने वाला हूँ वजीर एक्स एंड binance, इससे सबसे ईजी टू यूज होता है। आप यहाँ पर BUSD को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, बीएनबी को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। क्या उसका प्रोसेस है, स्वैपिंग प्रोसेस, वो मैं आपको यहाँ पर लाइव करके बताने वाला हूँ। तो वीडियो पूरी लास्ट तक देखिएगा ताकि सारा स्टेप को आप अच्छे तरीके से फॉलो कर पाएँ और आप यहाँ पर बीएनबी को कन्वर्ट करके BUSD में ट्रांसफ़र करके आप अपना trust wallet में ले जाएँ और ज्वाइनिंग कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं वजीर एक्स की बात करता हूँ। वजीर एक्स से BUSD को कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपना trust wallet में। तो सबसे पहले बात करता हूँ, यहाँ पर आप सर्च करेंगे BUSD। तो BUSD को ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जो BUSD का जो आपका एड्रेस दिया हुआ है, ठीक है, ये यहाँ पर यहाँ क्लियर लिखा हुआ छोटे अक्षरों में देखेंगे ERC twenty लिखा हुआ है। ERC twenty मतलब इथेरियम का ब्लॉकचेन में जो BUSD होता है वो है, लेकिन आपका forsage में जो ज्वाइनिंग होगा इसके लिए आपको चाहिए, यहाँ पर देखिए क्या दिया हुआ है, BEP twenty, ठीक है, यानी कि binance BEP twenty का जो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट का BUSD रहेगा वो आपको चाहिए। तो आप यहाँ पर गलती से भी अपना वजीर एक्स से आप BUSD को trust wallet में BEP twenty wallet में ट्रांसफ़र मत कर दीजिएगा, अदरवाइज जो भी आपका फंड रहेगा वो ऑलवेज के लिए लॉस्ट हो जाएगा। तो ये गलती आप बिल्कुल मत कीजिएगा। फिर भी अगर आपका यहाँ पर वजीर एक्स में फंड है तो सबसे बेस्ट रहेगा कि आप यहाँ पर बीएनबी को ट्रांसफ़र कीजिएगा, ये बीएनबी, ठीक है। लेकिन ट्रांसफ़र करने से पहले फिर से कंफर्म कर लीजिएगा कि ये जो बीएनबी है ये हमारा किस एड्रेस में, किस ब्लॉकचेन में है। तो यहाँ पर देखिए बीएनबी जो है वो बेप टू का एड्रेस है, ठीक है। तो आप जो यहाँ पर डिपॉजिट करेंगे trust wallet में, आप बेप टू का बीएनबी करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दो बीएनबी, एक बीएनबी ये है, ये है smart chain, ठीक है। तो हम यहाँ पर बीएनबी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर इसका जो एड्रेस चेक करेंगे कि ये कौन सा एड्रेस है। तो यहाँ पर भी देखिए बेप टू का एड्रेस दिया हुआ है। और ऐसे भी बेप टू का जो एड्रेस होता है वो जो स्टार्टिंग होता है वो बी एन बी से स्टार्ट होता है, वो बेप टू का एड्रेस होता है। और दूसरी बात, जो बेप टू का एड्रेस होता है जब आप ट्रांसफ़र करेंगे तो वहाँ मेमो कोड का रिक्वायरमेंट होता है। हालांकि यहाँ पर trust wallet में जब आप डिपॉजिट करेंगे तो यहाँ मेमो कोड डालने की आपको रिक्वायरमेंट नहीं होती है, ठीक है। लेकिन आप किसी एक्सचेंज से करेंगे तो वहाँ पर मेमो कोड आपका डालना कंपलसरी है। अगर आप विदाउट मेमो कोड में किसी एक्सचेंज से दूसरे एक्सचेंज में भेज देंगे तो आपका ये फंड लॉस्ट हो जाएगा। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। यहाँ पर भी देखिए बी एन बी से स्टार्ट है और वहाँ पर भी आपने देखा trust wallet में, यहाँ पर भी आपका बी एन बी से स्टार्ट था। तो that sure कर लीजिएगा कि दोनों आपका बेप टू का एड्रेस हो, ठीक है। अब चलिए मैं आपके सामने यहाँ पर लाइव ट्रांसफ़र करके दिखाता हूँ। इसके बाद मैं आपको binance से भी करके दिखाऊंगा। सबसे पहले हम यहाँ पर बी एन बी का जो है एड्रेस उसको कॉपी कर लेते हैं। ये मैंने एड्रेस कॉपी कर लिया, कॉपी हो गया। इसके बाद इस एड्रेस में हम जो यहाँ पर मेरे पास जो भी फंड है उस फंड को यहाँ पर विड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम विड्रॉ कर लेते हैं बी एन बी। ये मैंने बी एन बी सेलेक्ट कर लिया, विड्रॉ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर एड्रेस को पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद जैसा कि आपने देखा था कि वहाँ पर trust wallet में मेमो कोड का ज़रूरत नहीं था, यहाँ पर क्लियर लिखा हुआ है कि आपको यहाँ पर मेमो कोड की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आप जब binance से, आप जब वजीर एक्स से ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो, तो अगर आप यहाँ पर मेमो कोड में ब्लैंक छोड़ेंगे तो ये आपका यहाँ पर फुलफिल नहीं होगा, इसलिए आपको कुछ ना कुछ यहाँ पर जोड़ डालना होगा। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ one two three four five, ठीक है, क्योंकि ये सिर्फ ऑप्शनल है, क्योंकि अगर एफ सी ओ आप नहीं डालेंगे तो भी ट्रांसफ़र नहीं होगा, ठीक है। इसका बी एन बी अमाउंट जो है ये मैं यहाँ पर मैं डाल लेता हूँ, इसका हाफ मैं कर देता हूँ ज़ीरो पॉइंट वन डाल देता हूँ, ठीक है। इसके बाद रिमार्क में भी आपको डालना है, कोई भी स्टेप यहाँ पर खाली नहीं छोड़ना है, रिमार्क में कुछ भी डाल दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ BUSD डाल देता हूँ, अपने हिसाब से आप कुछ भी डाल दीजिएगा, ले लेगा आसानी से, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पर कर देता हूँ प्रोसीड, ठीक है। प्रोसीड करने से पहले एक बार एड्रेस फिर से चेक कर लीजिएगा, रीवेरीफाई कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर मैं कंफर्म कर देता हूँ, ठीक है। तो जो भी विड्रॉ का प्रोसेस होता है ये आप कर लीजिएगा, स्लाइड टू कन्फर्म। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर ओटीपी जाएगा और आपके मेल में भी कंफर्मेशन लिंक जाएगा, दोनों जगह जाकर सबमिट कर दीजिएगा, विड्रॉ सबमिट हो जाएगा। दोस्तों मेरा यहाँ पर विड्रॉ अप्रूव हो चुका है। जब तक ये प्रोसेसिंग विड्रॉ होता है तब तक मैं आपको यहाँ पर binance से भी करके दिखाता हूँ। उससे पहले एक ज़रूरी चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि आपको यहाँ पर जब भी आप forsage में ज्वाइनिंग लगाने जाते हैं तो आपको स्वैप करने के लिए, BUSD को स्वैप करने के लिए आपका smart chain होना ज़रूरी है, ठीक है। तो अगर आप binance से यहाँ पर ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो आप डायरेक्टली जो है सो बी एन बी ना करके, यानी कि बेप टू ना करके BEP20 का जो होता है वो आप ट्रांसफ़र कीजिएगा, तो आपका काम यहाँ पर एक स्टेप आसान हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर binance में जाते हैं। binance में जाने के बाद यहाँ पर वॉलेट्स में जाते हैं। वॉलेट्स में जाकर देखते हैं मेरे पास स्पॉट वॉलेट में कितने बी एन बी हैं, जो अभी देख लेते हैं एक सेकेंड।
मेरे पास देखिए यहाँ पर जो BNB है ये 114 डॉलर का BNB है, यानी कि 0.17 का BNB है। मैं यहाँ से ट्रांसफ़र करता हूँ BNB और ध्यान दीजिएगा मैं यहाँ पर smart chain में ट्रांसफ़र करूँगा ताकि यहाँ पर काम मेरा थोड़ा सा आसान हो जाए, ठीक है। विड्रॉ पे क्लिक करता हूँ। मैं जो एड्रेस वहाँ से कॉपी किया था वो एड्रेस कॉपी नहीं करूँगा, मैं direct smart chain का एड्रेस को कॉपी करूँगा, इस एड्रेस को, ठीक है, इस एड्रेस को कॉपी करूँगा। पिछली बार मैंने किया था BNB coin का कॉपी किया था। यहाँ पर क्लिक करते हैं, रिसीव पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर जो है सो कॉपी जो है उस पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर मैंने कॉपी कर लिया, कॉपी करके फिर वापस जाता हूँ वहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। ये मैंने यहाँ पर BNB paste कर लिया। पेस्ट करने के बाद देखिए BNB ने ऑटोमेटिक फाइंड कर लिया कि ये जो आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं ये BEP20 smart chain का जो है BNB है, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे फिल करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद यहाँ पर मिनिमम जो भी यहाँ ट्रांसफ़र करना चाहते हैं ये यहाँ पर 0.1 यहाँ से कर लेते हैं। इसके बाद विड्रॉ पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। एक बार फिर से कंफर्म करने बोल रहा है कि आप कंफर्म कर लीजिएगा कि आप जो smart chain में ट्रांसफ़र कर रहे हैं BEP20 ही होना चाहिए, ठीक है। तो मेरा ऑलरेडी BEP20 है, एड्रेस को मैं फिर से कंफर्म कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं कंफर्म कर देता हूँ। कंफर्म करने के बाद आपका मोबाइल नंबर में और मेल आईडी में दोनों जगह ओटीपी जाएगा, डालकर यहाँ पर सबमिट कर देना होता है। इसके बाद that's it, ये जो है विड्रॉ का प्रोसेस पूरा हो जाएगा। विड्रॉ का जो है रिक्वेस्ट सबमिट हो चुका है। ये भी 5 से 10 मिनट के अंदर जो है मेरे पास विड्रॉ आ जाएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ जब तक मैंने यहाँ से विड्रॉ किया तब तक मेरा वजीर एक्स का विड्रॉ आ चुका होगा, ठीक है। तो अब वापस जाते हैं हम trust wallet में और यहाँ पर देख लेते हैं कौन सा विड्रॉ मेरा पहुँचा है। देखिए मेरे पास BNB जो है मैंने यहाँ पर ट्रांसफ़र किया था, मेरे पास इंस्टेंट आ चुका है। ये मैंने जो BNB transfer किया वजीर एक्स के साथ आपके सामने किया और ये smart chain का जो मैंने विड्रॉ किया है ये अभी थोड़ा सा लेट लगेगा। तब तक हम एक काम ये कर लेते हैं कि जब आपके पास वजीर एक्स से ट्रांसफ़र करेंगे आपके पास BNB आ जाएगा, तो आपको इस BNB को कन्वर्ट कर लेना है BUSD में और थोड़ा सा smart chain चाहे दो डॉलर का हो या दस डॉलर का हो, smart chain एटलीस्ट आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो इसको कन्वर्ट करने का क्या प्रोसेस है वो आप ध्यान से देखिएगा। मैं इसको BUSD में कन्वर्ट कर लेता हूं क्योंकि ज्वाइनिंग जो है वो BUSD में होता है। कन्वर्ट करने के लिए आपको यहाँ पर नीचे डेस्क का ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले BNB को, जैसा मैंने आपको बताया था, आपको smart chain में कन्वर्ट करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं BNB को, सारे BNB को smart chain में कन्वर्ट कर लेता हूँ। इसके लिए सिंपल सा ऊपर में BNB है तो इस टाइप से है। मैंने यहाँ पर BNB से आ, smart chain में यहाँ पर कन्वर्ट कर रहा हूँ क्योंकि BUSD को अगर आप कन्वर्ट करना चाहते हैं, BUSD को अगर आप यहाँ पर करना चाहते हैं, ट्रांसफ़र कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो वो आपका smart chain से ही कन्वर्ट होगा, BNB से कन्वर्ट नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सिंपली क्लिक कर लेता हूँ, 100% सेलेक्ट कर देता हूँ, ये 100% हो गया। इसके बाद स्वैप कर देता हूँ तो ये हमारा binance smart chain में कन्वर्ट हो जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पर नेटवर्क फी लेगा, इसको यहाँ पर कंफर्म कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पर मेरा सारा कुछ प्रोसेस हो जाएगा, ठीक है।
लोडिंग हो रहा है, स्वैप सक्सेसफुली कंप्लीटेड। थोड़ा सा आपको 10-20 सेकंड या 30 सेकंड का टाइम ले सकता है या फिर कई बार इंस्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास जो है सो smart chain इंस्टेंट यहाँ पर ट्रांसफ़र हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर मेरा दोनों जो है विड्रॉ मैंने एक स्मार्ट दोनों जो मैंने विड्रॉ किया binance से एंड वजीर एक्स से, दोनों विड्रॉ आ चुका है और यहाँ पर टोटल मेरे पास एक सौ तीस U S D T, एक सौ तीस डॉलर का हो चुका है। अब हम चलिए इसको BUSD में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। आप जितना से ज्वाइनिंग करना चाहते हैं उतना ही कन्वर्ट कीजिए। यहाँ पर लमसम सौ डॉलर को यहाँ पर कन्वर्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए सिंपल सा आपको यहाँ पर डेक्स में जाना है। डेक्स में जाने के बाद यहाँ पर ऊपर में आपका smart chain रहेगा, जैसा कि आपको पता है कि smart chain सेलेक्ट कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर जो सेलेक्ट करेंगे वो BUSD को सेलेक्ट कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम सेलेक्ट करते हैं BUSD, ठीक है। तो इस टाइप का यहाँ पर आ जाएगा binance जो ऊपर का जो देखिए यहाँ पर दो तरह का BUSD आया है, ठीक है। binance यूएसडी है और binance पेज यूएसडी है। तो आपको इसको सेलेक्ट करना है क्योंकि यहीं पर आपका BEP20 दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं BEP20 को और यहाँ पर हम डाल देते हैं fifty percent, seventy five percent select कर लेते हैं। उसके बदले मुझे कितना मिलेगा जो आप देख लीजिएगा, उसके बदले मुझे 93 BUSD यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा कि कितना आप यहाँ पर कन्वर्ट कर रहे हैं, कितना BNB है, कितना आपको यहाँ पर BUSD मिलेगा। आप अपने अकॉर्डिंग कैलकुलेट करके यहाँ पर कन्वर्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, इसके बाद सिंपल सा यहाँ पर स्वैप पे क्लिक करता हूँ। ये मेरा इंस्टेंटली मेरा पास यहाँ पर स्वैप हो जाएगा और मेरे पास कुछ स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट भी रहेगा, ठीक है। फिर से यहाँ पर कुछ नाम मात्र का 0.91 यानी एक डॉलर से भी कम आपका नेटवर्क फी यहाँ पर लगेगा। इसके बाद कंफर्म कर देते हैं, ये स्वैपिंग जो है सो कंफर्म हो जाएगा। देखिए प्रोसेसिंग ले रहा है, थोड़ा सा कुछ मिनट्स का टाइम लगेगा, एक दो मिनट्स का, तो यहाँ पर मेरा स्वैप हो जाएगा, ठीक है। ओके कर देते हैं, थोड़ा सा वेट करते हैं। देखिए यहाँ पर मेरा कन्वर्ट हो चुका है और मेरे पास 98.87 BUSD यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। तो ये जो आपका trust wallet का सारा प्रोसेस था ये आपने पूरा कर दिया है। अब आपको ज्वाइनिंग कैसे करना है वो भी मैं दिखा देता हूँ। जो है आपको डेप ब्राउजर खोलना है और ऊपर में सर्च करना है forsage, ठीक है। forsage का वेबसाइट जो भी है, या फिर अगर रेफरल लिंक होगा तो जब अब मेरे पास रेफरल लिंक आ जाएगा मैं वहाँ पर रेफरल लिंक डाल दूंगा, या फिर मैं अभी आपको दिखाने के लिए सिंपल सा सर्च करता हूँ forsage. यहाँ पर जो इथेरियम है इसको smart chain में कन्वर्ट कर लीजिएगा, इसको ज़रूर कन्वर्ट कर लीजिएगा। इसके बाद forsage पे सेलेक्ट करते हैं और forsage का वेबसाइट इस टाइप का यहाँ पर आ जाएगा। अगर आपके पास रेफरल लिंक रहेगा तो डायरेक्ट आपका वेबसाइट खुल जाएगा। यहाँ पर देखिए अभी भी एक घंटा बाकी है, तब तक आप यहाँ पर प्रोसेस पूरा कर लीजिएगा। जैसे एक घंटा पूरा हो जाएगा तो यहाँ पर आपके सामने स्लॉट्स खुल जाएंगे। लेकिन यहाँ पर मैं अभी लॉगिन कर लेता हूँ, आपके पास ऑप्शन आएगा रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर मैं अभी लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद जब आप वहाँ पर जाएंगे तो इस टाइप का यहाँ पर इंटरफेस, जैसे अभी यहाँ भी कमिंग सून दिख रहा है, आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर ट्रिपल एक्स का है और यहाँ पर एक्स गोल्ड का है। अभी मैं आपके सामने ट्रिपल एक्स का एक यहाँ पर करके दिखाता हूँ, सेम उसी टाइप का यहाँ पर हो जाएगा। अप्रूव टू BSD यहाँ पर करने के लिए बोल रहा है। जैसे अप्रूव टू BSD करेंगे आपका यहाँ पर ज्वाइनिंग जो है सो कंफर्म मांगेगा एक दो बार, इसके बाद यहाँ पर ज्वाइनिंग कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अप्रूव कर देते हैं। इसके बाद फिर से अप्रूव करने बोलेगा तो यहाँ पर फिर से अप्रूव कर दीजिएगा।
इस टाइप इस टाइप का यहाँ पर दिखेगा एक्टिवेटिंग और यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइम लेगा और आपका जो है सो आईडी एक्टिवेट हो जाएगा। ऐसे भी जब ये लॉन्च होगा तो मैं आपको लाइव वीडियो बनाकर दे दूंगा दो तीन मिनट का, उस वीडियो को देख लीजिएगा, लाइव ज्वाइनिंग का प्रोसेस आपको सारा कुछ वहाँ पर लाइव दिख जाएगा। अभी थोड़ा सा वेट करते हैं, जब तक ये नहीं आता है तब तक आप अपना फंड को अरेंज कर लीजिए और सारा अरेंज करके रखिएगा। जैसे ये लॉन्च होगा टाइमर खत्म हो जाता है, आप इंस्टेंट अपनी आईडी को लाकर टॉपअप कर दीजिएगा और साथ ही अपने टीम को भी एक्टिवेट करवा दीजिएगा ताकि उसका बेनिफिट आपको इंस्टेंट मिल पाए। तो thank you दोस्तों, तब तक वेट करते हैं।